हलो एविएवन, वेलकम बैक टो माँ चैनल, आज फिर से आपके एक नया ट्रिक बनाएं जारों जिसका नाम है कमपाउंट्रेस, जैसे कि मैं आप सभी जानते हैं कि कमपाउंट्रेस का सम को सॉल्व करना आसान नहीं होता है, फॉर्मले याद करने पड़ते हैं, काफी सार कैल्कुलोशन करना पड़ता है, फिर जाके आंसर आता है, लेकिन ये वीडियो में आपके लिए कुछ अलग लेकिया हूं मैं, आपके लिए कमपाउंट एक दाँ आसा पहला को से इस तरह दिया हुआ है, कि find the difference between compound interest and simple interest on rupees 5000 for 2 years at 4% per annum, देखिए, ये topic से बहुत बार question पूछे गया है, क्या topic है, देखिए, ये topic है, कि difference between compound interest and simple interest, इसमें से बहुत बार question पूछे जाते हैं, और दो तरीकर का पूछा जाता है, पहला पूछा जाता है, कि 2 years का और पूछा जाता है, 3 साल का, तो 2 साल और 3 साल का मैं trick लेकर है, और मैं इस वीडियो में, तो इस वीडियो को end तक देखिएगा, देखिए, पहले क्या करता है, देखिए, simple interest पूछा निकालते थे, उसके बाद देखिए, compounders निकालते थे, फिर क्या होता था, दोनों का interest लाने के बाद, हमें, उनका minus करके, हमें difference निकालना होता था, लेकिर, अब हम लोग इतना सा जंजट नहीं करेंगे, short trick से solve करेंगे, क्या करेंगे, देखिए, आईए बताता हूँ, सबसे पहले देखिए, यहाँ पर difference निकालने बोला है, तो यहाँ पर मैं D लिखूँगा, देख देखिए, P for principal हो गया, तो 5000 है, तो यहाँ पर मैं 5000 लिखता हूँ, उसके बाद देखिए, R मतलब क्या होता है, R मतलब होता है, rate of interest, मतलब व्याज का दर, मतलब आपने जो loan दिया था, उसका rate of interest क्या है, व्याज का दर क्या है, व्याज का दर देखिए, 4% दिया है, तो यह यहाँ पर आप लिखोंगे 4 upon 100 हो गया, अब देखिए यह whole square हो गया, clear हो गया, अब देखिए 4 1 जा 4 और 4 25 जा 100 आगया, clear हो गया, आगे देखिए क्या करेंगे, 5000 लिखोंगा यहाँ पर मैं, यहाँ पर देखिए square दिया है, तो यह जो है 1 upon 25 जो है, दो बाल लिखेंगे, तो यहाँ पर 1 upon 25, 1 upon 25, अब देखिए 25, 2 जा 50 हो गया, 2 0 यहाँ पर बचा, वो चिपक जाएंगे, तो 200 आ गया, उसके बाद देखिए 25, 8 जा अपना आ गया, 200, तो यहाँ पर जो difference amount आ गया, वो 8 रुपिस का आ गया है, अगर आपको यह directly कट करना नहीं आता है, उसके लिए क्या करोगे देखिए, आप इस तरह solve करोगे, आप लिखोगे 5000 multiply by 4 upon 100, multiply 4 upon 100, इस तरह से आप दो बाद लिख लोगे, उसके बाद देखिए 0, 0, 0, 0, cancel हो गया, 0, यह 0, cancel हो गया, 5 जा 5, 5 तूसा 10 हो गया, 2 तूसा 4 हो गया, 4 तूसा 8, ऐसे भी आप solve कर सकते हो, तो यह तो ह हो गया, देखिए, जब हमें difference निकाला हो, तो इसी तरह का sum पूछा जाता है, इसमें पूछा जाता है, कि principal amount निकालो, rate of interest निकालो, वो कैसे solve करेंगे, आई यह देखते हैं, हम लोग, next sum में देखते हैं, चलिए दोस्ता, आपके लिए seconds हम लेके आना, देखिए, इसमें क् आपका difference है, और देखिए, 20% जो है, वो क्या है, आपका rate of interest है, और देखिए, निकालना क्या है, आपको principal amount निकालना है, महलब P equal to question mark निकालना है, लेकिन देखिए, यह solve करेंगे से पहले आपको बता दो, देखिए, जो formula बता रहा हूँ, आपको इससे पहले ही बताया, तब ही apply होगा, 2 years नहीं होगा, तो apply नहीं होगा, लेकिन most of sums क्या है, 2 years से पुछे जाते हैं, और 3 years से पुछे जाते हैं, तो 2 years में आपको यह apply करना है, और 3 years में क्या है, मैं यह sum के बाद आपको बताता हूँ, ठीकें, चलिए, चलिए, श्टार्ट करते हैं, देखिए, आप यहाँ पर क्या करोगे, वही formal लगा होगे, deal लिखोगे आप यहाँ पर, आप यहाँ पर P, और R upon 100, the whole upon देखिए, यहाँ पर N लिखेंगे, ठीकें, N मतलब क्या होता है, number of period होता है, मतलब कितने साल के लिए तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, देखिए, 2 होगा, clear होग है, तो यहाँ पर मैं 8 लिख दिया, अब आपको 100 trick देदा हो, देखिए, कैसे solve करोगे, बहुत ही easy trick है, आप क्या करोगे, 8 हो गया है, और यहाँ पर P multiply by, यहाँ square दिया है, तो आप 2 बार लिख लिजिए, देखिए, 2 बार आप लिख लिजिए, ठीकें, अब क्या करोगे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पलट दोगे, तो भी चलेगा, यहाँ फिर आप देखिए, 00 cancel कर लिजिए, 00 cancel हो गया, 2 बंजा 2 और 2 फाइजा 10, 2 बंजा 2 और 2 फाइजा 10, यहाँ तक clear हो गया, अब देखिए, क्या करेंगे, देखिए, यहाँ पर 8 इकुवल टू, P अप 25 multiplied by 8 equal to P हो जाएगा, तो P equal to कितना होगा, आपका 200 हो जाएगा, तो इस तरह सरा answer निकाल सकते हो आप, तो यह आपको समझा दिया है, मैंने, अब आपको बताने वाला हो मैं, कि यह difference between simple interest and compound interest में, अगर 3 years का पूछा जाए, तब आप क्या करोगे, आई यह आपके लिए और इंपोर्टन सम ले क्या है, अब हम सम करेंगे जब 3 years दिया होतो हो, 2 years का सीख लिया है हम लोगने, 3 years का क्या करेंगे, वो मैं आपको सिखाने वाला हो, देखें यहापर क्या दिया है, the difference in simple interest and compound interest on certain sum of money in 3 years at 10% per annum is Rs. 372, मतलब यहापर जो difference जो है, वो 372 है, clear हो गया है, और 10% जो है आपका rate of interest है, मतलब R है, और 3 जो है आपका वो N है, clear हो गया, चलिए आगे बढ़ते है, अब क्या करेंगे, यह formal लगाएंगे, देखिए, सबसे पहले देखिए, difference, जो हम पहले लगाते थे, 2 years का, वो formal लगाना है आपको, क्या लगा होगे, देखिए, P, उसके ब यह आप अलग से add करोगे, बस खाली, यह आपको सिखना है, पहले जो था, acidies हुआ रहेगा, 3 years का क्या किया है, हम लोग ने, R upon 100 plus 3 हमने लिखा है यहाप पर, यह 3 देखिए, जब भी 3 years का पूछा जाएगा, तब आपको यहाँ पर 3 लगाना है, clear हो गया है, और यहाँ पर 372 दिया हुआ है, principle मुझे नहीं पता है, तो मत लिखिए, आगे बढ़ते हैं, rate of interest किया देखिए, 10% है, तो यहाँ पर 10 लिखता हूँ, यहाँ पर 100 लिखता हूँ, the whole upon 2, अब देखिए, यहाँ पर multiply sign ही है, क्योंकि यहाँ पर कुछ नहीं है, तो multiply sign ही होगा, देखिए, अब rate of interest देखिए, 10 upon 100 plus 3, और देखिए, नीचे 1 तो होता ही है, अब देखिए, इतना सारा कुछ है, अब simplify कैसे करोगे, तो simplify करना भी सिखा रहा हूँ, देखिए, एक ही वीडियो में दो चीज़ सिखा रहा हूँ आपको, simplification भी सिखा रहा हूँ आपको देखिए, देखि कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर 300, 310 upon 100 होगा, अगर हमने इसको simplify किया, तो यह clear हो गया है, आगे बढ़ते देखिए, क्या करेंगे देखिए, बहुत ही अच्छा trick लिए रहा हूँ देखिए, 372 लिख दिया अपने, उसके बाद देखिए, यहाँ पर P लिखोगे, multiply इसको देखिए, 00, cancel हो गया, यह 10, यह 10, cancel हो गया, 00, यह cancel हो गया, अब बचा कुछा देखिए, क्या है, अब देखिए, जो बचा कुछा है, इधर आएगा, तो पलट जाएगा, क्या हो जाएगा, 372 multiply by, अब देखिए, यह 1 upon 100 है, इधर आएगा, 100 upon 1 हो जाएगा, multiply देखिए, यहां पर क्या हो जाएगा, 10 upon 1 हो जाएगा, अब देखिए, 31 upon क्या है कुछ नहीं है, तो 1 होगा, तो यहां पर क्या हूगा, one upon 31 हो जाएगा, और पी बिचारा यहां पर रह जाएगा, clear हो गया है, ये एक trick है, जब ये जब इधर आजायेगा, तो इसा पलड जाता है क्यों पलड जाता है क्यों multiply division form में आ जाता है इसलिए ऐसा होता है अब देखिए क्या करेंगे देखिए 11 cancel हो गया चलिए 31 31 1 जा कितना होगा देखिए 372 तो 31 1 जा 31 होगा आपका और यहाँ पर 62 होगा 31 2 जा 62 होगा तो यहाँ पर क्या लिखोगे आप 12 लिखोगे आप देखिए 12 लिख दिया मैंने ये 207 में आ गया ये 207 में आ गया तो इस तरह से आपका जो P जो है वो आपका 12,000 आ गया है तो इस तरह के sum को आप easily कर सकते हो तो यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करें बताएए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना भूले और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों कर सेर कीजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और साती सा बेल आइकन जब प्रेस कर तो इसमें 3 option आएंगे उसमें all click कर देना अगर ये सब कर दिया आपने तो जो भी latest video बनाएंगे हम वो आप तक easily पहुच जाएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए ऐसे ही प्यार देते रहिए सीखते रहिए सिखाते रहिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दूआ में आप रखना अल्ला हाफिज